समस्वत का ये सत्र अत्यनत महत्वपुन है देश आज़ादी के अमरित महोत्षव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आज़ादी के अमरित महोत्षव के निमित रचनात्मक सकारात्मक जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आज़ादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है यह खबरें यह अपने आप में भारत के उजवल भविश्य के लिए शुप संकेत है कल हमने देखा है पिछले दिनों कि संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किछी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेख्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा कि देश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का यह सत्र और आगे वाने आजवाले भी सत्र आज़ादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरीट था आज़ादी के अमरुत महुत्सव का जो स्पिरीट है उस्पिरीट के अनुकूल संसद भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगति के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगति के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह सत्रह बहुत ही विचारों की सम्रुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्पग निर्णवा वाला बने मैं आशा करता हूं कि भविष्य मैं संसत को कैसा चलाया कितना अच्छा कंट्रिबिशन किया उस तराजू पर तोला जाए नकी किसने कितना जोड लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसाथ में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारत्व काम हुआ हम चाहते हैं हुआ है कि सरकार है हर विशे पर चर्चा करने के लिए तयार है कि खुली चर्चा करने के लिए तयार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए तयार है और आज हादिक अमरुत महुत्साओं में हम यह भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो संसाद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में कि सरकार के खिलाब कि सरकार की नीतियों के खिलाब कि जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वह आचरन करें जो आने वाले कि दिनों में देश की युवा पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद कि कोरोना की विकर्ण परिस्तिति में भी देश ने कि सो करोर से अधीक कि डोजीच कोरोना वैक्सीन और अब हम कि देड़ सो करोर की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहे हैं कि नए वेरियन की खबरें भी कि हमें और शतर करती हैं और सज़क करती हैं मैं संसक के सभी साज्चों को भी सथ उत्तर रहने के लिए प्रहसना करता हूं आप सभी साथ्यों को भी सथ उत्तर रहने के लिए प्रहसना करता हूं क्योंकि आप सब का उत्तम स्वास्त देश स्वास्व का उत्तम स्वास्त ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रास्पिक्ता है देश के 80 करोर से अधिक नागरीकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों इसलिए कि प्रधान मंत्री गरीब पिल्याण योजना से अनाच मुट्य में देनी की योजना चल रही है अब इसे मार्च 2022 तक समय आगे कर दिया गया है करिब 2160,000 करोड रुपिय की लागत से अच्छी करोड से अधिक देश वास्यों को गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंतागी गई है कि मैं आशा करता हूं कि इस सत्र में कि देश हुट के निर्णय हम तेजी से करें मिल जूल करके करें सामान मानवी की आशा अपेक्षाव को पूर्ड करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा है बहुत बहुत धन्यवाद करें से इसकी आशा करें से करें से तुमाद